स्टूडेंट्स, अब हम ये देखते हैं कि अभी तक हमने Google ad, Google AdWord, AdSense के ज़रिए हमने देखा है कि हम कैसे रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं अपने प्रोडक्ट को मार्केट करके। So that is the first giant discussion. और हम जैसा हमने इससे पहले डिस्कशन की थी कि जो मार्केट कैपिटल है या जो मार्केट शेयर है वो गूगल का एज ऑफ 2017 44% था टोटल ऑनलाइन बजट का। They are the toppers as we speak in March 2018। But the next is Facebook, मतलब जो नेक्स्ट उनका कंपेटिटर है वो फेसबुक है। तो फेसबुक जिस तरह गूगल एडवर्ड्स है आप समझ लें, उसी तरह Facebook Ads है। Facebook Ads बेसिकली फेसबुक के लिए रेवेन्यू जनरेट करने का one of the major component है, one of the major source of revenue जो फेसबुक का है वो बेसिकली एड्स जनरेट करने के, यानी लोग वहां जाके अपने एड जनरेट कर सकते हैं, एड पेस्ट कर सकते हैं, एड पोस्ट कर सकते हैं। सो, अब ये देखते हैं कि फेसबुक का Marketing Lifecycle यानी एड का लाइफ साइकिल और गूगल का लाइफ साइकिल, एडवर्ड का या you know AdSense का, ये कैसे डिफर करता है। सबसे पहला डिफरेंस समझिएगा जरा। फेसबुक बेसिकली अपने एड उस ऑडियंस तक पहुंचाता है जो लोग किसी पर्टिकुलर चीज में इंटरेस्ट शो करते हैं, लोकेशन पे नहीं, इंटरेस्ट पे। जो गूगल एडवर्ड था वो सर्च की बेसिस के ऊपर एड दिखाता था, लेकिन हमें यह पता है फेसबुक सर्च इंजन नहीं है। Facebook is not a search engine, Facebook is a social media platform. तो वहां पे मैं फॉर एग्जांपल लॉगिन किया फेसबुक पे, तो मेरे जो इंटरेस्ट हैं, मुझे फॉर एग्जांपल अगर I love to drink coffee a lot, या I love to play cricket और फुटबॉल, और जो मेरे इंटरेस्ट हैं, मुझे फेसबुक जो एड्स हैं मेरे इंटरेस्ट के मुताबिक दिखाएगा, ना कि मेरी सर्च के मुताबिक। ये की, की डिफरेंस है फेसबुक में और गूगल में। Point number one. Point number two, जो फेसबुक है वो बिजनेस, जो, जो बिजनेस है, जो पब्लिशर हैं, जो कंपनीज हैं, वो हमारे तक नहीं पहुंच रहे, हम उन तक पहुंच रहे हैं, यानी वी एज अ यूजर। मुझे ये पता लग रहा है फॉर एग्जांपल कि if I am interested in purchasing, या मुझे, अ, क्रिकेट बॉल खरीदना है, दुनिया में नंबर वन जहां बनता है फॉर एग्जांपल, तो वो मैं, मैं उस कंपनी तक पहुंच सकता हूं जो वो क्रिकेट बॉल बना रही है फॉर एग्जांपल, या सियालकोट में बड़ा अच्छा क्रिकेट बॉल बनता है, तो मैं फेसबुक के जरिए उन कंपनी तक पहुंच सकता हूं जो फुटबॉल बना रही हैं, या लेट सपोज क्रिकेट बॉल बना रही हैं, बैट बना रही हैं। या मैंने ये देखना कि मैं ट्रैवल करना चाह रहा हूं, लेकिन आई नीड टू यूं कहें कि मैं चाहता हूं कि मैं यहां से लेट सपोज सैन फ्रांसिस्को जाऊं, लेकिन चार पांच जगह रुक के जाऊं, I don't want a direct flight. तो मेरे इंटरेस्ट की बेसिस के ऊपर मैं उन एजेंसीज तक रीच आउट कर सकता हूं जो ये आपको सर्विस फॉर एग्जांपल प्रोवाइड करती हैं। तो ये बिजनेस मॉडल फर्क है थोड़ा सा। लोग रीच आउट करते हैं बिजनेसेस को फेसबुक में, और गूगल में बिजनेसेस रीच आउट करते हैं यूजर को। ये एक फंडामेंटल डिफरेंस है। मूविंग फॉरवर्ड, फेसबुक में तकरीबन मिलियंस ऑफ एडवर्टाइजर्स हैं। एडवर्टाइजर्स कौन लोग हैं? सिंपल कंपनीज हैं जो फेसबुक के जरिए अपनी प्रोडक्ट को मार्केट करना चाहती हैं। सिंपल एडवर्टाइजर जो है फेसबुक को पे करता है उन एड्स का जो टारगेट ऑडियंस तक पहुंचेगा on the basis of their interest. Again I repeat, इसको आप बहुत ध्यान से समझें, क्योंकि अभी हम आगे जाके जो फेसबुक की कंपेन को चलाएंगे ना, तो यू विल गेट कंफ्यूज कि एडवर्ड में भी कंपेन थी, फेसबुक के एड में भी कंपेन है, तो क्या फर्क है दोनों में? फर्क सिंपल सा ये, और दोनों में एडवर्टाइजर्स हैं, यानी दोनों में कंपनीज हैं जिनके पास कोई प्रोडक्ट है या कोई सर्विस है, वो लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं। तो फेसबुक एड में भी कंपनीज पे करती हैं, एडवर्टाइजर पे करता है फॉर द एड, और ये हम बना के देखेंगे अभी, और वो एड ऑडियंस तक पहुंचता है, ना कि यानी ऑडियंस तक उसके इंटरेस्ट के मुताबिक पहुंचता है। यानी मेरे इंटरेस्ट के बेसिस के ऊपर ऐड आएंगे, ना कि उन चीजों के बेसिस के ऊपर जो कोई बंदा सर्च कर रहा है। तो ये कीवर्ड की बेसिस पर के ऊपर ऐड नहीं आते। मैं ये समझाने की कोशिश आपको कर रहा हूं, जिस तरह गूगल में आते हैं, आते ऐड ही हैं, पे एडवर्टाइजर ही करता है। और जो एक और चीज कॉमन है गूगल में और फेसबुक में, मेरे और आपके लिए इट्स फ्री।
मतलब we are not paying anything. इसका मतलब कतन ये नहीं है कि फेसबुक हमसे कुछ कमा नहीं रहा। अगर आप if you are not buying a product ना, then you are a product. अगर आप कुछ खरीद नहीं रहे तो लोग आपके जरिए पैसे कमा रहे हैं, आपको पता भी नहीं लग रहा। This is actually the, the business model of Facebook and Google कि वो आपके जरिए पैसे कमा रहे हैं and we effectively don't know. हम सिर्फ ये कह रहे हैं कि जी हम फेसबुक फ्री यूज करते हैं, गूगल फ्री यूज करते हैं and they are doing some good to humanity. This is not correct actually, ऐसा कतन नहीं है। They are not, I mean they are doing good to humanity but they are earning billions of dollar out of this you know goodness to humanity. तो ट्राई टू अंडरस्टैंड कि if you are not buying a product then you are a product. ये बड़ी एक कॉमन सेइंग है। तो अब हम ये देखते हैं कि what is the life cycle. Facebook का जब एड बनता है तो किन स्टेप्स से, यानी क्या होता है behind the scenes. Step number 1, सबसे पहली चीज जो होती है, फेसबुक एक ऑक्शन क्रिएट करता है। यानी इसका आसान लफ्जों में अगर मैं आपको बताऊं वो ये है कि लेट्स सपोज मैंने कहा जी कि मेरा इंटरेस्ट फूड में है। अब फूड से रिलेटेड जरूरी नहीं है एक ही एडवर्टाइजर ने ऐड बनाया हो, देयर विल बी मिलियंस। तो मुझे कौन सा ऐड दिखाना है फेसबुक ने, उसके लिए फेसबुक अपने पास एक कैंपेन लॉन्च करता है, एक ऑक्शनिंग क्रिएट करता है। ये बिल्कुल वही ऑक्शनिंग का तरीका है जो गूगल करता है। तो मैं इसमें ज्यादा टाइम नहीं लगाऊंगा, बस ऑक्शन क्रिएट होती है on the basis of interest. As we proceed next, जो स्टेप नंबर 2 है ऑक्शनिंग के बाद, वो ये होता है कि जैसे ही एक एड पर्टिकुलर ऑक्शन में एंटर होता है तो अब वो एड ने ऑडियंस तक पहुंचना है on the basis of the interest. तो ऑक्शनिंग के प्रोसेस में डिफरेंट एड ऐड हो जाते हैं, यानी ऑक्शनिंग स्टार्ट हो जाती है। उसके बाद स्टेप नंबर 3 जो होता है that is a critical thing. इसमें और फेसबुक में जो अगली चीज कॉमन है वो ये है कि ये हर एड को, यानी जो एड मुझे और आपको नजर आ रहा होता है, वो उसको कोई एक वैल्यू असाइन कर देते हैं। जिस तरह हमने एडवर्ड में डिस्कस किया था कि एक क्वालिटी स्कोर होता है, एड रैंक होता है गूगल में, इस तरह फेसबुक में एक टोटल वैल्यू होती है। Again don't fall in this trap, यानी आप ये कोशिश ना कीजिएगा पता करने की कि किस क्राइटेरिया के तहत ये टोटल वैल्यू या रैंक निकलता है।
You will not find it anywhere. Reason ही उनका बिजनेस सीक्रेट है। अगर ये मुझे और आपको पता लग जाए तो we will tailor our post, we will tailor our ad. तो they, I mean you will never find this information कि वो कैसे एड की नंबरिंग करते हैं, रैंकिंग करते हैं, you will not find it. So believe me, आपको नहीं पता लगेगा। रीजन वो कहीं पब्लिश ही नहीं है, तो only you can only guess. And the last step is कि जिस भी एड की सबसे ज्यादा वैल्यू होती है, जिस तरह एडवर्ड में एड रैंक था, जिसका रैंक सबसे ज्यादा होता था वो यूजर को नजर आ जाता है। बिल्कुल वैसे ही कि अगर 10 कंपनीज ने फूड से रिलेटेड ऑक्शन एंटर किया है तो जिसकी भी टोटल वैल्यू ज्यादा होगी सबसे ज्यादा, वो मुझे एज अ एंड यूजर नजर आ जाएगी if I am a foodie. तो दिस इज रादर सिंपल, ये बिल्कुल एडवर्ड की तरह ही काम करता है, मोर और लेस। टर्मिनोलॉजीज ऑब्वियसली फर्क है, रीजन कि डिफरेंट कंपनीज है and two giants are fighting with each other, लेकिन बेसिक रेवेन्यू जनरेट करने का मॉडल सेम है। सिर्फ ये फर्क है कि एक आप तक पहुंच रहा है गूगल, यानी कंपनी आप तक पहुंच रही है, दूसरा आप कंपनी तक पहुंच रहे हैं फेसबुक। ये बेसिक फर्क है दोनों के फिलॉसफी में, otherwise they are more likely same जब हम एग्जीक्यूशन की बात करते हैं।